namskar dosto, ramkailash दोस्तों, pratapgarh blogs channel में आप सबका स्वागत है। आज किसान भाइयों हम बात करूंगा khira ki buvayi किस महीने से किया जाता है और सबसे अधिक जो है पैदावार किस महीने में माना गया है, सबसे अच्छा पैदावार, और इसका सही महीना कौन सा होता है बुआई का, ये कितने दिन में फल देने लगता है, और ये अभी February के महीने में खीरा का क्या रेट हो बिक रहा है, किस रेट से बिक्री हो रहा है, सब कुछ किसान भाइयों इस video में आपको बताया जाएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ऐसा ही वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपके मन में कोई सवाल सुझाव है नीचे कमेंट ज़रूर करें। अगर किसान भाइयों हम बात करते हैं खीरा की, तो खीरा जो है गर्मी के मौसम में जो है होता है, काफ़ी बढ़िया इसका जो है पैदावार देखा गया है। खीरा का जो फल फूल होता है ये 60 दिन से लेकर के 80 दिन के अंदर जो है ये फल फूल देने लगता है। और बारिश के मौसम में खीरे की फसल सबसे अच्छी मानी गई है। अगर हम बुआई की बात करते हैं तो बुआई जो है February के दूसरे सप्ताह से बुआई जो है चालू हो जाता है और ये मार्च तक इसकी बुआई किया जाता है। लेकिन किसान भाइयों ये आप देख पाएंगे February के महीने में ही खीरा मार्केट में आ चुका है। और अगर अभी हम बात करते हैं खीरा की प्राइस का, तो अभी जो है 80 रुपया केजी के हिसाब से खीरा बिक्री हो रहा है। तो ये जो है अधिकतर जो है कहीं पर ऐसा भी होता है कि गर्म इलाका होता है तो वहाँ पर खीरा की जो है बुआई करके वो लोग जो है उत्पादन ले लेते हैं। जो मार्केट में खीरा अभी दिख रहा है ये जो है बुआई किया गया है पहले ही, आज से लगभग जैसे कि 60 से 80 दिन में तैयार होता है, तो इसके पहले ही बुआई किया गया है, तभी जो है February में ही खीरा जो है बिक्री के लिए मार्केट में आ गया है, जो कि अभी इसका रेट जो है 80 रुपया केजी के हिसाब से बिक्री हो रहा है। और भी दूसरा तरीका होता है जो कि ठंडी के सीज़न में भी खीरा का उत्पादन ले लेते हैं, वो पॉली हाउस के ज़रिए, यानी पॉली हाउस से बनाया जाता है। उसके अंदर टेम्परेचर की मात्रा कम ज़्यादा करके जो है इसका उत्पादन होता है और वहाँ पर इसका ग्रोथ भी होता है और पैदावार भी बढ़िया होता है। तो किसान भाइयों अभी अगर हम बात करते हैं तो 80 रुपया केजी के हिसाब से February में ही बिक रहा है। आज अगर हम बात करते हैं तो 21 February है, 21 February को ही मार्केट में खीरा देखने को मिल रहा है। तो ये लोग मान लो कभी हम यही 60 से 80 दिन पीछे चले जाइए तो उसके पहले जो है इसकी बुआई कर दिया गया है, तभी जो है मार्केट में भी खीरा दिख रहा है। तो किसान भाइयों, आप लोग भी अगर पहले बुआई करना चाहते हैं, अगेती बुआई करना चाहते हैं, तो आप लोग भी पॉली हाउस के ज़रिए जो है बुआई कर सकते हैं। और उस समय क्या है, रेट भी अच्छा मिलता है मार्केट में। और जो दूसरा तरीका भी हमने किसान भाइयों बताया कि जैसे कि कहीं पर देखा जाता है गर्म इलाका होता है, ठंडी ज़्यादा वहाँ नहीं पड़ती, तो वहाँ पर भी लोग उत्पादन ले लेते हैं खीरे की। तो किसान भाइयों, हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें।